हेलो फ्रेंस वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल लाइफ हेल्थ और मैं आपके साथ हूँ श्वरांचिली दोस्तों अकसर सभी को बालों की समस्या होती है बालों के जड़ने से लोग परिशान होते हैं जब बाल गिरने लगते हैं तो लोग काफी परिशान होके अलग-अल बालों के लिए नुश्खे भी आजमाते हैं लेकिन फिर भी उन्हें कोई फाइदा नहीं होता कोई रिजर्ट नहीं मिलता इंफ्रेंस आज मैं आपको कुछ ऐसे नुश्खे बताने वाली हूं जो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और ये चीज आपको आपके घर में ही मिल सकती हैं इसे आप काफी एजली से कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे पहली बारा है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को ज्यादा लोगों में शेयर भी करें और अगर वीडियो और यह निसके आपको पसंद आ तो प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूले आए दोस्तों जानते हैं आखिर वो कौन से उपाय है जो आप इतनी आसानी से कर सकते हैं और बालों का जायना हमेशा के लिए बंद हो सकता है और आपके बाल काफी मजबूत लंबे और घने और शाइनी हो जाएंगे दोस्तो पहला तरीका है अलोवेरा जिल अगर आपके घर में अलोवेरा का पौधा है तो उसमें से एक पत्ति अलोवेरा का ले लीजी और उसमें से आप काटके उसमें का जिल निकाल लीजिए और उस जिल को मैस कर लीजिए चाहे चमज से कीजिए यहाथ से जितना भी आपको लग कि आपके बालों में अच्छे से लग जाएगा उतना आप ले सकते हैं अच्छे दस चम्स तक उसके बाद आप इसे अपनी बालों के जड़ों में लगा सकते हैं जैसे आप महन्दी लगाते हैं इसके बाद आप जूड़ा बांध लीजिए आधे घंटे के लिए उसके बाद आप इसे धो लीजिए इसे आप हप्ते में दो तीन बार कीजिए आपको पंद्रा दिनों में ही फर्क पता चल जाएगा आपके बाल जर्णा बंध हो जाएगे शाइनी हो जाएगे मद्वूत भी हो जाएगे आपके बाल अंदर जड़ों से रिपेर हो जाएगे और कुछ लोगों के बाल काफी ड्राइ हो सकते हैं तो उन्हें एलोवेरा जेल में थोड़ा सा सरसो का तेल मिला लेना है इससे उनके बाल नरिस हो जाते हैं तो बालों से ड्राइनेस खतम हो जाती है सरसो का तेल बालों के लिए वैसे भी काफी अच्छा होता है तो एलोवेरा जेल में भी आप सरसों का तेल इस्तिमाल कर सकते हैं यदि आपके बाल काफी ड्राय है तो और दोस्तों दूसरा उपाय है आप एक लीटर नारियल का तेल ले लिजिए और आपको धाई सो ग्राम ताजे आमले लेने है और आमलो को काट कर उसमें से गुठली को निकाल लेना है और पीसेस में काट लेना है उसके बाद आपको तेल गरम करना है कढ़ाई में और उन आमलो को कटे हुए उस कढ़ाई में डालना है ओयल में और पंद्रा बीस मिनट के लिए उसे तेल में पकाई आमले को और जो तेल तयार होगा वो आपके बालों को जड़ने से हमेशा के लिए रोक देगा और आपके बाल घने मजबूत और चमकदार हो जाएंगे इस तेल से बालों की ग्रोथ भी काफी अच्छी हो जाती है और दोस्तों तीसरा उपाय है आपको सोते समय एक ग्लास दूध में डाल चीनी का पाउडर एक चौधाई चमक्स डाल लेना है और दूध में मिक्स कर लिजे और उस दूध को आप रोज पीचे इससे भी आपके बाल जड़ना काफी जल्दी बंद हो जाते हैं और ये आपके इसकिन के लिए भी काफी अच्छी होती है दाल चीनी तो फ्रेंट्स आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए होगा अगर पसंद आए तो प्लिश वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को जादर जादर लोगों में शेयर भी करें हमें कमेंट करके जबर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा नमस्कार दोस्तों